Hello friends, awesome recipe में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आप लोगों ने लड्डू तो बहुत बार खाया होगा, कभी बेसन के लड्डू, कभी सूजी के लड्डू, कभी आटे के लड्डू, तो कभी बूंदी के लड्डू। क्या आपने कभी पनीर के लड्डू खाए हैं? अगर नहीं खाए हैं तो आज मैं आपको पनीर से लड्डू कैसे बनाया जाता है इसकी रेसिपी बताऊंगी। paneer ka laddu बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम के लगभग पनीर लिया है। अब हम इसे हथेली से इस तरीके से मैश कर लेंगे। अगर आप चाहे तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी मैश करके ले सकते हैं, लेकिन अगर आप हाथ से मैश करके लेंगे पनीर तो आपके लड्डू जो है वो दानेदार बन करके तैयार होंगे। तो पनीर को मैश करने के बाद गैस ऑन करके कढ़ाई गर्म होने के लिए रखेंगे। अब हम कढ़ाई में जो है मैश किए हुए पनीर को डाल देंगे और इसे पाँच से सात मिनट तक जो है इसी तरह धीमी आंच पर पनीर का जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा उसे सुखाते हुए भून लेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और इसी तरह की सिंपल और आसान रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर प्रेस कर ले ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिले। तो पाँच से सात मिनट पनीर को भूनने के बाद हम इसमें चार चम्मच के लगभग मिल्क पाउडर डाल देंगे और साथ ही हम इसमें डेढ़ सौ ग्राम के लगभग चीनी डालेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो हम इसे पाँच मिनट के लिए फिर से जो है चीनी का पानी सूखने तक भून लेंगे। तो पाँच मिनट हो जाने के बाद हम इसमें एक कप के लगभग डेसिकेटेड कोकोनट डालेंगे, नारियल का बुरादा। नारियल का बुरादा आपको मार्केट में किसी भी किराना या जनरल स्टोर पर बिल्कुल आसानी से मिल जाएगा। अगर आपके पास नारियल का बुरादा नहीं हो तो आप सूखे नारियल को भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। साथ ही मैंने दो चम्मच दूध में एक पिंच पीले रंग का फूड कलर डाला है। तो फूड कलर ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो डालें या आप इसे ऐसे भी बना सकते हैं। साथ ही मैंने आधा चम्मच छोटी इलायची का पाउडर भी डाला है। आप इसमें गुलाब जल, केवड़ा एसेंस, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उससे डाल सकते हैं। अब हम इसी तरह हाई फ्लेम पे इसे चलाते हुए पाँच मिनट के लिए और भून लेंगे ताकि हमें बाद में लड्डू बांधने में जो है कोई दिक्कत ना हो। अगर आपको इसी तरह की सिंपल और आसान रेसिपी देखना पसंद है तो मैंने अपने चैनल पर इसी तरह की बहुत सारी सिंपल और आसान रेसिपी की वीडियो अपलोड कर रखी है, तो आप एक बार जाकर के मेरे चैनल पर विजिट ज़रूर करें, आपको सारी रेसिपीज बहुत ही अच्छी लगेगी।
पाँच मिनट हो जाने के बाद हम सारे मिश्रण को एक प्लेट में निकाल लेंगे और हम इसमें एक चम्मच के लगभग घी मिला करके और इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। जब यह हल्का ठंडा हो जाएगा तो हम इस तरीके से छोटा-छोटा पोर्शन ले करके और इसे लड्डू बना करके तैयार कर लेंगे। तो हम इसी तरीके से सारे लड्डू बना करके तैयार कर लेते हैं। तो आप एक बार इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर से ज़रूर बना करके ट्राई करिएगा। यह बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी लगती है खाने। तो आपको यह पनीर के लड्डू की रेसिपी कैसी लगी है मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो अपने फैमिली फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर ज़रूर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू.